श्री बालाульт जी दरबार के महंट देवन संस्थापक महराज बुलाकी राम जी पंच तद्तों में बिली स्री बालाfont जी दरबार के महराज महन बुलाकी राम जी का निधन वो काफी समय से बिमार चल रहे थे जिनका उपचार बरेली के किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में चल रहा था रविवार को इलाज के दौरान ही उनका निधन हो गया निधन की खबर जैसे ही जब भक्तों को मिली तो मानो गम के बादल चा गए हो क्योंकि बुला की राम जी के चाहने वाले रामपूर में ही नहीं बलकि पूरे उत्तर प्रदेश में थे महाराज अपने आप में एक मिशाल थे बाला जी महाराज महान तो थे ही लेकिन उनके साथ-साथ महनत मज़डूरी करने के बाद अपने परिवार का पारन पोशन करते और आज परोस के लोगों का ध्यान रखते थे अगर उनके जीवन परिचे पर हमें एक नजर डाले तो उनका जीवन अपने आप में अजीब और गरीब था हमें अपने आप में कहते हुए भी कुछ दुख सा महसूस हो रहा है क्योंकि आप बालाजी महाराज के महनत थे वो महनत मजदूरी करने के बाद आप दरिवार में जो भी होता था निदान पूर्ण करते थे इसके अलावा दरवार में जो जल्दी थी बेबी उनके नीजी पैसे मतलब यानी की महनत मजदूरी करने के बाद खून पसीने की गाड़ी कमाई बाला जी महाराज पर खर्च करते थे उनके चाहने वालों ने जन सेलाब उमड़ा कितना भी वी आईपी हो या कोई भी आम आदमी हो कोई भी पीछे नहीं रहा अंतिम संसकार के समय सब लोग ऐसे उनके साथ रहे जैसे वाज जीवित है और उनके साथ रहते हैं इतना ही नहीं उनके चाहने वालों की आँखे नम दिखाई दी आँखों में आशु रुख नहीं सके जब महाराज की अत्येश्टी के लिए ले जा रहे थे बड़ा हो या छोटा सबकी आँखों में आशु थे उनके हाथों में फूल थे जब महाराज की अंतिम यात्रा में सडकों पर फूल बिच्छा दिये सडकों पर च्छाई हुई थी महला जंडा से लेकर स्वरकधाम तक ऐसा च्छाया हुआ था कि शायद कोई परिंदा भी आस्मान पर नहीं बोल रहा है जिस से लगाया जा सकता है कि महाराज अपने आप में क्या थे